To the Maths Warriors दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हैं कि डेली इस समय मतलब उत्तर प्रदेश में भूचाल आ गया, खासकर पुलिस विभाग में डेली दोस्तों वैकेंसीज आ रही है और बहुत अच्छी वैकेंसी आ रही है। कोई ऐसा नहीं कि कोई कम है ये पद, ठीक है। आप देखिए यूपी कांस्टेबल में साठ हजार प्लस पद एक साथ। हाँ ये है कि भाई पाँच साल हो गए, लेकिन एक गुच्छे में वैकेंसी आई है, ठीक है, आप ये देख रहे हैं। उसके बाद एएसआई की वैकेंसी आती है, उसमें ओ लेवल वालों को देखिए चांदी है। आज फिर एक वैकेंसी आ चुकी है, उसमें भी नौ सौ कुछ करके पद हैं। अभी मैंने वीडियो बनाया, उसमें डिप्लोमा वाले अठारह से अट्ठाईस एज है, ठीक है, प्रॉपर एज है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई, अठारह से अट्ठाईस लिया जा रहा, कोई दिक्कत नहीं है ना। अठारह से अट्ठाईस एज है, उसमें कंप्यूटर ऑपरेटर की है, इसमें आई थिंक रेस वगैरह नहीं है, उसमें हिंदी इंग्लिश टाइपिंग एंड कोई डिप्लोमा वगैरह आपको करना आना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें वैकेंसीज यार काफ़ी अच्छी है और सबको मौका मिल रहा है। अगला नंबर जो मुझे दिख रहा है, लगभग आप देख लीजिए बासठ हज़ार वैकेंसी हो चुकी है प्रेजेंट टाइम, और अगली वैकेंसी जल्द ही, उसकी डेट डिसाइड नहीं, कभी भी गिर सकता, क्या पता कल ही गिर जाए। UP SI आएगी, सब एक, एक ही टाइम दिए दे रहे हैं। जो बच्चा पढ़ने वाला होगा, ठीक है, मेहनत करने वाला होगा, वो कहीं ना कहीं अपना जो है, कई सारे बच्चे तो ऐसे हैं जो ओ लेवल भी लिए बैठे हैं, समझिएगा, और बीएससी वगैरह है ही तो वो कांस्टेबल भी भर रहे हैं, ये भी भरेंगे, वो मतलब सब कुछ भरेंगे, ठीक है। वो तो किस्मती है, लकी, सब जगह फॉर्म भर रहे हैं। अगर अच्छे से मेहनत कर ले गए, सिलेबस आप देखिएगा, पुलिस का जो सिलेबस है वो कहीं ना कहीं मिलता जुलता, वही हिंदी आनी, वही जीके आनी, वही रीजनिंग आनी, वही मैथ है। अब इसमें जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर है तो उसमें कंप्यूटर का मांग दिया है, उसके पहले चालीस क्वेश्चन रहेंगे, वन पॉइंट टू फाइव एक क्वेश्चन का वो रहेगा, तो दो सौ नंबर का रहेगा, इस तरीके से चीज़ें हैं। तो आप देख सकते हैं कि वैकेंसीज काफ़ी अच्छी हैं। यूपी कांस्टेबल की भी अपने आप में उन्नीस सौ ग्रेड पे होती है, ठीक है, ये चौबीस सौ ग्रेड पे है। उसके बाद I think S I S I अट्ठाईस सौ ग्रेड पे है, चौबीस सौ जो भी हो, बट ये दफ्तर के जॉब हैं इसमें, ठीक है, अच्छी जॉब है। अब बात करते हैं, बच्चे पूछ रहे सर भाई पुलिस में तो बाहर आ गई। देखिए किसी भी राज्य में, मैं आपको बता दूं, किसी भी राज्य में इस बात को समझ लीजिए, पुलिस और शिक्षा विभाग दो सबसे बड़ी वैकेंसी आती है, ये सच्चाई है, और ये गुच्छे में ही आती है। गुच्छे का मतलब वही पचास हजार, पच्चीस हजार, चालीस हजार, इस तरीके में ही आती हैं। इसीलिए लोग इसका इंतजार भी कर लेते हैं, संघर्ष सह लेते हैं। अब जैसे आप टीचर की देखें, टीचर की एक चालीस साल है, ठीक है, अगर अभी भी एक गुच्छे में आ जाए पचास साठ हजार तो बच्चे अपने आप का उद्धार कर लेंगे। पढ़ने वाले बच्चे जो बेचारे कुछ बिहार गए वो भी भाग आएंगे, भाग खड़े होंगे कान सतर करके तुरंत, है ना, वो तो बड़ा खुश हो जाएंगे भैया चलें, ठीक है। और कम से कम उन्हें एक वो भी मिल गया कि भैया अदर स्टेट जॉब करने के क्या, टीचर की जॉब में क्या दिक्कतें आती, कैसे रहना पड़ा, हर एक चीज़ जीवन के पड़ाव को वो समझ रहे हैं।
अब बिहार वाले भी इधर फॉर्म भरेंगे, लेकिन वही है कि उत्तर प्रदेश में खुद ही इतनी जनसंख्या है, एक से एक फाइटर पड़े हैं, ठीक है, तो बड़ा दिक्कत आएगी, ठीक है। अदर स्टेट वाले जनरल में ही जाएंगे, ऐसा तो है नहीं कोई आरक्षण उनको मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो अब आप, आप लोग जानकारी मुझसे ये चाह रहे हैं कि भैया टीचर की वैकेंसी में कब आएगी। देखो एक चीज़ बताओ, आज मैं आप लोगों से मतलब बहुत खुले दिल से बातें कर रहा हूँ। जैसे भी UP Police की वैकेंसी आई, बहुत से बरसाती मेढक, मैं खुले शब्दों में बोलता हूँ, किसी से डर के दबाव में नहीं, ठीक है। बहुत से बरसाती मेढक थे जो केवल उलझ रहे थे कि भर्ती आ जाए, भर्ती आ जाए, ठीक है। अब क्या हुआ, जब भर्ती आ गई, एग्जाम डेट 11 फरवरी या 18 फरवरी है, और इन जो, जो नई वैकेंसी है इनके भी एग्जाम जल्द ही होंगे, ठीक है। अब आप लोग डर रहे हैं, अरे इतनी जल्दी एग्जाम, क्योंकि आपकी तैयारी नहीं। और चाहे बिहार में आप देख लीजिए टीचर की वैकेंसी एक महीने में पेपर करा लिया, ठीक है। तो मेरा आपसे ये कहना है, जितने भी बच्चे हैं, आप जितनी शिद्दत से ये वीडियोस देख रहे हैं कि भैया भर्ती कब आएगी, मैं आपको बता रहा हूँ, मोटिवेट कर रहा हूँ, ऐसे ही बताते बताते किसी दिन शिक्षा विभाग में भी भर्ती आ जाएगी और फिर बाहर आएगी। तो क्या आप उस तैयारी के भी काबिल हैं? आपने बिहार का भी फॉर्म नहीं भरा, अरे पेपर तो दे जाते, होना ना होना। बहुत से बच्चे तो इस तरीके की बातें कर रहे हैं, बड़ा सुन के अचंभा लगता है। आप ट्रेन बसेज में जाइए, अरे बिहार का हमने नहीं दिया, वो बेकार नौकरी है। भाई पेपर तो दो आप, होना ना होना सभी के। जैसे इस बार 1000 वैकेंसी थी, 1000 में भी 172 का ही रिजल्ट है, कोई बात नहीं, लेकिन बच्चों ने एग्जाम दिया, वो फाइट कर रहे हैं, लगे हैं, इसी बहाने पढ़ रहे हैं, ठीक है, उनके लिए बेनिफिट है, कहीं ना कहीं लगे हैं। कुछ बच्चे भी देख लेना टीचर वाली जो तैयारी करें वो कांस्टेबल का भी बनेंगे, ठीक है। इससे होगा क्या कि आपकी जो तैयारी है वो रिदम में बनी रहती है। जो केवल टीचर की ही तैयारी कर रहे हैं, केवल टीचर की, भाई साहब केवल UP में ही जब वैकेंसी आएगी पहला फॉर्म वो यही डालेंगे, तो वो ये मान लें वो सिलेक्शन से बहुत दूर है, ठीक, सिंपल सी बात बोल रहा हूँ। सिलेक्शन उन्हीं का होगा अब उत्तर प्रदेश में, भले ही बीएड हट गया, एन एच डी हट गया, बीटीसी वाले खुद अपने आप में काबिल हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि बीटीसी में आप हल्के में लिए, अभी बीटीसी वाले ही जूनियर में जो वहाँ वैकेंसी हुई है बिहार में मैथ साइंस की और जितनी भी, उसमें बहुत बीटीसी वाले घुसे हैं जो लोग बीटीसी वाले को हल्के में लेते थे। तो ऐसा नहीं वो जमाने चले गए जब बीटीसी हल्के हुआ करता था। जब से बीटेक और ये सब घुस गए ना, जो दो वैकेंसी बड़ी बड़ी आई उत्तर प्रदेश में 68,500 69,000, उसके बाद जो क्रेज बढ़ा था इसका, समझ रहे हो, एक दो साल बीटीसी का बहुत बम्पर क्रेज रहा, 2016-17 बैच और 18 बैच, ठीक है, उसके बाद फिर डाउन मार गया था, ठीक है, 19 से फिर बीएड का क्रेज बढ़ गया था। तो वो सारी चीज़ें हैं। मेरा आपसे सिंपल यही कहना है कि आप अपनी तैयारी को जांचें, तैयारी क्या आपकी है, क्या आप एक महीने के अंदर ये UP मतलब जो एस्टेट होगा आपका सुपर टेट निकाल पाएंगे? कोचिंग वालों में सर, और कोचिंग के जो ये भरोसे, अब मैं यूट्यूबरों की बात बता दूं, एक महीने में कोई यूट्यूबर कोर्स नहीं कवर करा, बहुत लोगों को बेवकूफ़ बनाए बिहार में, किसी का कुछ नहीं बसा। छः से आठ का पेपर उठा के देख लेना मैथ साइंस है क्या लेवल था, ठीक है। तो हवाबाजी नहीं चलेगी। आप पीआरटी का पेपर देख उठा लीजिए बीपीएससी का जो इस बार हुआ था, या पिछली बार उठा के देख लेना। इस बार बहुत लोगों ने हवा मचाई, सरल था सरल था, मात्र एक सौ बहत्तर बच्चों का जर्नल रिजल्ट आया और नवासी कटाप गई एक सौ बीस में। अगर पेपर सरल था तो चली जाती पंचानवे कटाप, नहीं गई ना। पेपर ठीक था भैया, आयोग का पेपर है, कोई बच्चों का पेपर नहीं, कोई बच्चे बना रहे हैं। यहाँ तो भी है क्या नाम पीएनपी बनाता है जो कभी आंसर ही नहीं सेट कर पाता, वो बीपीएससी आयोग है भैया, स्वतंत्र आयोग है, कोई ऐसा नहीं है कि कोई ये सरकार के दबाव में है। यहाँ तो सरकार के दबाव रहता है पीएनपी पर, ठीक है। तो हमारा आपसे यही कहना, आप फॉर्म डालते रहिए जिस भी वैकेंसी के लिए आप एलिजिबल हैं। टीचर की वैकेंसी थोड़ा भी टाइम लगेगा, अभी पुलिस का दौर चल रहा, चलने दीजिए। ये पुलिस की वैकेंसी छः महीने में ये दौर है, ये खत्म हो, उसके बाद आएगा टीचर का दौर। फरवरी में आपका शिक्षा सेवा चयन आयोग बन जाएगा, दौर आएगा तो वैकेंसी तुरंत पेपर कराया जाएगा, सब कुछ होगा। क्या पता ये साल आपको दो हज़ार चौबीस आपके लिए वरदान साबित हो जाए, ठीक है। जो सूखा पड़ा है, पुलिस में भी सूखा पड़ा था, हो गया ना दूर। तो भैया यहाँ के जो मुख्यमंत्री उनका अजीब है, वो एकदम फिर समझ रहे हो ना, धड़ाधड़ धड़ाधड़ बैटिंग करते हैं, वो ऐसे ही हो गया। अब देख रहे हो पुलिस की फरवरी में बताओ एग्जाम करा रहे, एक महीने का समय नहीं दे रहे हैं, नहीं देंगे ना। कोचिंग वालों की मंडी ठंडी पड़ी है, अब वही पढ़ रहे हैं बरसाती मेंढक। जो सही बच्चा है वो किताबों की तरफ भागेगा, और किताबों की तरफ जो जाएगा सिलेक्शन अब उसी का होगा। अब, अब वो क्वेश्चन नहीं आ रहा है। और ये जो जितने यूट्यूब वाले हैं ये क्या कोर्स बेच रहे हैं, तीन सौ का ले लो, चार सौ का ले लो, पाँच सौ का ले लो, चाहे वो चंदा मामा, सब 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 लगे पड़े हैं भैया। पुलिस कांस्टेबल की भर्ती देखिए कितना क्रेज है भाई साहब। I S B C की कोचिंग वाले भी कांस्टेबल का बैच लॉन्च कर रहे हैं, ये सच्चाई है, ठीक है। इतना क्रेज है UP कांस्टेबल का, क्योंकि चालीस लाख फॉर्म पड़ेगा ना, एज भी बढ़ गई। तो आप क्या सोच रहे हैं टीचर की जॉब में फॉर्म उसमें भी ऐसे ही पढ़ेंगे, केवल बीटीसी है तो क्या हुआ, फॉर्म पढ़ने दो, तुम अपनी तैयारी देखो, तुम एग्जाम में लगे रहो, एग्जामिन करो, ठीक है। वही जीके वही हिंदी रट रट मारो, कहीं से कुछ पूछे उड़ाना है तो एग्जाम देते रहो, अपनी तैयारी जारी रखो और जुड़े रहो Maths Warriors के साथ सटीक अपडेट के साथ। कहीं पर भी एग्जाम हो आपसे रिलेटेड, आप उसको भरिए, एग्जाम जरूर दीजिए, होना ना होना अलग मैटर है, ठीक है। परेशान ना होइए, भर्ती आपकी भी आएगी। पुलिस में भी सूखा पड़ा था, पाँच साल का सूखा है, अठारह में वैकेंसी आई थी उसी टाइम जब ये उनहत्तर हज़ार आई थी, आज पाँच साल बाद वैकेंसी आई है और आपकी भी वैकेंसी आएगी, टेंशन ना लीजिए, वैकेंसी आपकी भी आनी और ऐसे ही गुच्छे में आएगी। अब इतना टाइम हो गया, गुच्छे में ही आएगी, कोई दस बीस हज़ार बीस हज़ार तो उसी टाइम दे दी थी, अब लगभग आपकी भी पचास हज़ार के आसपास आएगी। तो क्या आप उसके लिए तैयार हैं? बस मेरा आपसे सिंपल सा वो क्वेश्चन, बात खत्म।
अपने आप से पूछिए आप कितने एग्जाम क्लियर की, कितनी फाइट दी है आपने, कहीं आप कटाप के आसपास भी पहुंचे हैं कि केवल हवा में है। आप ये भूल में ना रहे कि पचास हज़ार बच्चा उत्तर प्रदेश में बहुत हाईफाई है और टीचर की जॉब का क्रेज बढ़ गया है, वो जमाने चले गए। तो इसलिए मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, थोड़ा सा सिंसेरिटी से काम लें, अपने ऊपर फोकस करें, पढ़ाई करते रहें, जुड़े रहें।